स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। अगर दीदी आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। जी हाँ, क्योंकि आपको स्वयं सहायता से जुड़ी हर प्रकार की जानकारियाँ यहाँ उपलब्ध है। अगर आपके समूह में कोई भी दिक्कत होती है तो हमसे कॉल करके बात कर सकते हैं और मैसेज भी कर सकते हैं। जी हाँ, आप नंबर हमारा लिख सकती हैं six three eight seven eight seven seven six six two. जी हाँ, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर, मोबाइल नंबर दोनों है दीदी। आप मुझे कांटेक्ट कर सकती हैं। आपकी जो भी समूह में समस्या हो मैं आपका समस्या का हल ज़रूर करिएगी। ज़्यादातर दीदी क्वेश्चन आप सभी के यही रहते हैं कि स्वयं सहायता समूह को कैसे चलाएं। जी हाँ, स्वयं सहायता समूह को कैसे चलाएं, स्वयं सहायता समूह क्या एवं क्यों क्यों है और क्या है, समूह बनाएं, क्या करें, सभी समस्याओं का हल इस वीडियो में है। इस वीडियो को स्किप ना करें दीदी, अंत तक ज़रूर देखें, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। पहले तो जानते हैं दीदी कि अगर हमें समूह चलाना है तो पहले पांच सूत्र का पालन करना जरूरी है, जो इस प्रकार हैं। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा। यह जो है पांच सूत्र जो दीदी पालन कर लेंगी उसका shg सबसे अच्छा चलेगा। जी हाँ, आइए चलते हैं आगे। जैसा कि दीदी आप क्वेश्चन करती हैं, समूह को कैसे चलाएं, बैठक में क्या करें और क्यों करें। अपनी अपनी बचत बैठक में जमा करें। सबसे पहली बात कि पहले आप बैठक करिए, फिर अपनी अपनी बचत जमा करें। अपनी बचत को रिकॉर्ड में लिखें। जी हाँ, जो रजिस्टर को दिया जाता है दीदी, अपनी बचत को रिकॉर्ड में लिखें। अपनी ज़रूरत को बताएं। अपने बैठक में अपनी ज़रूरत को बताएं कि हमें पैसे की ज़रूरत है, हम ये काम करना चाहते हैं, तभी तो लिख दीदियाँ जानेंगी, चर्चा करेंगी, तभी तो मुख्य चर्चा में लिखा जाता है। अपने कार्यों को बताएं एवं एक दूसरे को सिखाएं, सीखें और सिखाएं। जी हाँ, आप कुछ उनसे सीखिए और अपना कुछ गुण है तो उन दीदियों को सिखाइए। समय, तिथि एवं बैठक एक स्थान पर करें। जी हाँ दीदी, समय, तिथि एवं बैठक एक स्थान पर करें। ज़रूरत अनुसार बचत खाते में से एक दूसरे को उधार दें। जो आपके पास बचत आता है एक दूसरे को उधार दें। उधार लिया सदस्य राशि को वापस करें। जी हाँ, नियमित नियमित के अनुसार दीदी ऋण को वापस करे भी। एक साथ मिलकर कुछ आर्थिक काम करें।
आर्थिक काम करें। तो दीदी पूछती, दीदी क्यों करें? अरे दीदी, आर्थिक कार्य करेंगी तभी तो दो पैसे का इनकम आएगा। कोई कार्य करेंगी तभी दो पैसे का इनकम आएगा, इसलिए आप आर्थिक कार्य करें। और क्यों करें? तो आर्थिक पैसे के लिए। बैठक क्यों? स्थान पर चर्चा करने पर भगवान का वास होता है। जी हाँ, बैठक क्यों? स्थान पर चर्चा करने पर भगवान का वास होता है। बैठक में पैसे को हटाकर बैंक में डाला जा सकता है। जी हाँ दीदी, अगर आपको ज़रूरत ना हो तो उस पैसे को बैंक में डाल दीजिए। बैठक में परिवार, सामाजिक, रोजगार, स्वरोजगार का लाभ मिलता है। बैठक में अपना स्वयं का ज्ञान बढ़ता है, परिवार की भलाई में सहयोग देते हैं। जी हाँ दीदी, जैसे पहले समूह के पहले दीदी घर में ही चार दीवारी में रहती थी, उतना ही चर्चा होता था और कुछ नहीं समझ पाती थी, अपने दिल की बात भी किसी से नहीं कर पाती थी। लेकिन जब समूह में बैठने लगी, चर्चाएँ होने लगी, तो अपनी समस्याएँ समूह के बीच में दीदियाँ रखने लगी। दीदियाँ पूछती हैं कैसे करें, क्या करें। जी हाँ, आप सबसे पहले दीदी जिला, आप जिस ज़िले में हैं, समूह में क्या करना होगा, समूह का नाम हो। जैसे उदाहरण के तौर पर बता दूं, दुर्गा माँ स्वयं सहायता समूह में परिवार, कौन से परिवार, 10 से 20 परिवार या सदस्य मुखिया एवं सहयोग। जो दीदियाँ सदस्य होती हैं, 10 से 20 परिवार या सदस्यों की मुखिया, तो एक अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष, उसमें एक मुखिया बना दी जाती हैं और 10 से 20 सदस्य रहती हैं। जी हाँ, 10 से ज़्यादा होना चाहिए, कम नहीं होनी चाहिए। परिवार में एक परिवार हो गया, सदस्य में मुखिया का सहयोग हो गया, जो अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष कहलाती हैं। पहली सीढ़ी देखिए दीदी, पैसा इकट्ठा एवं बचत करना, फिर सहायता करना। हर माह तीस रुपये या कम या अधिक पैसा जमा करें, कम से कम चालीस रुपया, दस दस का बचत करेंगी तो चालीस रुपया सभी सदस्य। और जानिए दूसरी सीढ़ी और तीसरी सीढ़ी, स्वयं सहायता समूह चुकाने हेतु नियम बनाए। जी हाँ, जो ऋण लिया जाता है उसे चुकाने हेतु नियम बनाए। सभी सदस्यों के नामों की सूची बनाए। जी हाँ, रजिस्टर दिया जाता है ब्लॉक द्वारा, आप उसको मंगाकर अच्छे से लिखिए। बैंक में खाता खुलवाएं, पास व नज़दीकी बैंक खाता जो आपका शाखा नज़दीक हो, बैंक समूह का खाता खोल लें। फिर नियमावली, बचत राशि, समूह सूची स्वयं सहायता समूहों के द्वारा बैंक में जमा करें। अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष की फोटो, सील, प्रस्ताव की कॉपी लिखकर खाता आप खुलवा सकती हैं।
सबसे पहले दीदी स्वयं सहायता समूह कैसे बनाएं? एक गांव एक ही टोले में, जी हाँ, ये नहीं होना चाहिए कि कोई दीदी इस टोले से है और कोई दूसरे टोले से, इससे दिक्कतें होती हैं। तो स्वयं सहायता समूह कैसे बनाएं? एक गांव एक ही टोले में एक सदस्य, जी हाँ, एक गांव एक ही टोले में एक स्थान पर 10 से 20 तक की महिलाओं को जोड़ा जाता है।
अगर दीदी अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। जी हाँ, क्योंकि आपको स्वयं सहायता से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी Prerana tv Channel के माध्यम से दी जा रही है।
स्वयं सहायता समूह को अच्छे से चलाने का दीदी एक ही तरीका है, पांच सूत्र का पालन करना, जो इस प्रकार है। साप्ताहिक बैठक करना है, साप्ताहिक बचत करना है, आंतरिक उधार देना है, समय से ऋण वापसी ले लेना है और लेखा जोखा कर देना है। अगर इन पांच सूत्रों का दीदी आप पालन करेंगी तो सबसे सक्रिय समूह कहलाएगा और सबसे सक्रिय समूह कहलाने से काफ़ी फ़ायदे हैं। जो भी केंद्र सरकार द्वारा योजना चलाई जा रही है, सबसे पहले आपको वरीयता दी जाएगी, आपके समूह को वरीयता दी जाएगी और सबसे ज़्यादा योजना का लाभ आप लोग उठा पाएंगी। तो पंचसूत्र को करना ना भूलें, क्योंकि पंचसूत्र ही मूल धारा है आगे जाने का, गरीबी को हटाने का। तो गरीबी को हटाएं, स्वयं सहायता समूह में जुड़ जाएं। अगर दीदी आपको कोई हो रही है परेशानी, कोई दिक्कत हो रही है तो हमसे कांटेक्ट कर सकती है, हमसे बात कर सकती है, हम आपको रिप्लाई ज़रूर देंगी। तो चलिए दीदी आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दीदी तो प्लीज़ आप करिए और दीदियों से भी कराइए और स्वयं सहायता में दीदी जुड़ जाइए, प्लीज़ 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 जुड़िए और दीदी को जुड़वाइए भी, क्योंकि गरीबी को हटाने का एक मुख्य है उद्देश्य। चलिए दीदी आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।